दोस्तों, आज हम एक ऐसे शख्स के बारे में बात करने जा रहे हैं जो इन दिनों अपनी लव मैरिज के लिए काफी सुर्खी बटोर रहे हैं, जिसका जीवन बहुत ही कठिनाइयों से भरा हुआ था और कैसे इस शख्स ने रोडपति से करोड़पति तक का सफर तय किया। जी हां, आज हम बात करने जा रहे हैं यूट्यूब के बादशाह मनोज डे के बारे में। इस वीडियो में हम मनोज डे का जीवन परिचय और कैसे मनोज डे ने यूट्यूब पर सफलता प्राप्त की और उनकी कुल संपत्ति कितनी है, इसके बारे में विस्तार से बात करेंगे। इस वीडियो को ध्यान पूर्वक देखना, क्योंकि मनोज डे का जीवन परिचय देखकर आपको जीवन में कुछ करने की प्रेरणा मिलेगी। इनका जीवन बहुत गरीबी में बीता। इनके घर में खाने तक के पैसे नहीं होते थे और नहीं इनका खुद का घर था। शुरुआत में इनके पास मोबाइल भी नहीं हुआ करता था। ये अपने दोस्तों से मोबाइल मांगकर वीडियो बनाते थे। ये इतने क्रेजी यूट्यूबर थे कि इनके गांव के लोग सब पागल बोलते थे और आज इन्हें सब सलाम करते हैं। ये एक यूट्यूबर के साथ साथ एक अच्छे मोटिवेशनल स्पीकर और समाज सेवी भी हैं। ये कई गरीबों को हेल्प भी करते रहते हैं। दोस्तों, मनोज डे सक्सेस की सीक्रेट की बात करें तो वे बहुत ही कंसिस्टेंट हैं। वे अपने लाइफ से ज्यादा प्यार यूट्यूब को करते हैं, इसीलिए कहा जाता है सच्चे मन से कोई काम को किया जाता है, एक दिन मंजिल मिलके रहती है। ये अपने यूट्यूब गुरु धर्मेंद्र कुमार को मानते हैं, जो कि बिहार के बहुत ही फेमस यूट्यूबर हैं। दोस्तों, मनोज जी का जन्म 12 जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे को झारखंड के धनबाद हुआ था। उनके पिता साइकिल की दुकान चलाते हैं और मनोज डे की माता हाउसवाइफ है। इनके दो बहनें हैं। इनकी बड़ी बहन भी यूट्यूबर हैं। मनोज डे ने 12वीं तक की पढ़ाई गांव के ही सरकारी स्कूल से संपन्न की थी और उसके बाद आगे की शिक्षा उन्होंने पास के ही आईटीआई कॉलेज से संपन्न की थी। मनोज देखा बचपन बहुत ही दुख भरा था, क्योंकि उनके घर में हमेशा पैसों की कमी रहती थी, इसलिए मनोज डे बचपन से ही पैसे कमाने के बारे में सोचते रहते थे। मनोज डे 12वीं करने के बाद रेलवे में नौकरी की तलाश में जुट गए थे, लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था और मनोज जी एक बड़े यूट्यूबर बन गया। आज उनके यूट्यूब चैनल मनोज डे पर 4 मिलियन से अधिक सब्सक्राइबर हो चुके हैं और उनके Manoj Dey vlog चैनल पर 1 मिलियन से भी अधिक हो चुके हैं। आज मनोज जी के पास घर, गाड़ी, पैसा सब कुछ है और मनोज डे यूट्यूब से महीने का लाखों कमाते हैं, लेकिन यह सफलता उन्हें एक दिन में नहीं मिली। उन्होंने अपने जीवन के कई वर्ष इस सफलता को पाने के लिए दिए। दोस्तों, इनकी प्रारंभिक शिक्षा गांव के ही सरकारी स्कूल से प्राप्त की और उन्होंने कक्षा 12वीं तक की पढ़ाई अपने गांव के विद्यालय से संपन्न की और उसके बाद मनोज डे आगे की पढ़ाई के लिए आईटीआई की डिग्री प्राप्त की और उसके बाद उन्होंने आईटीआई करने के बाद ये अपने दोस्तों के साथ जॉब करने गुजरात चले गए, लेकिन वहां इन्हें मन नहीं लगा और काम छोड़कर वापस धनबाद आ गए। इसके बाद उन्होंने 2015-16 में यूट्यूब पर वीडियो बनाना शुरू कर दिया और इसमें अपना कैरियर भी बना लिया।
दोस्तों, इसके बाद हम मनोज दे का यूट्यूब सफर के बारे में भी जान लेते हैं। शुरुआती समय पर मनोज दे एक पुराने फोन से वीडियो बनाते थे और यूट्यूब पर वीडियो अपलोड किया करते थे। उन्होंने यूट्यूब पर कई चैनल बनाए और उनमें से एक चैनल टेक्निकल मनोज था, जिसमें एक वीडियो वायरल हो गया था और यूट्यूब मोनेटाइजेशन ऑन हो गया, लेकिन शायद किस्मत को कुछ और ही चाहत थी। कुछ ही दिन बाद टेक्निकल मनोज चैनल का एडसेंस बंद हो गया। ऐसे में मनोज के हाथ एक बड़ी निराशा लगी, क्योंकि वह काफी समय से इस चैनल पर काम कर रहे थे और अपने परिवार को फाइनेंशियल सपोर्ट देने के लिए मेहनत कर रहे थे। फिर उन्होंने अपना दूसरा चैनल मनोज डे स्टार्ट किया और रोज वीडियो डालना शुरू कर दिया। मनोज दे ने इस चैनल पर बहुत मेहनत की और आपको तो पता ही होगा कि मेहनत करने वाले की कभी हार नहीं होती। धीरे धीरे करके मनोज दे का यह चैनल ग्रो होता गया और कुछ ही समय पर यह चैनल एक लाख सब्सक्राइबर तक पार कर गया और जब एक साल हुआ तो मनोज जी के चैनल में पांच लाख सब्सक्राइबर हो गया। तब उन्होंने अपने चैनल पर अपने माता-पिता को अपने सब्सक्राइबर से मिलाया और फिर मनोज दे ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। दिन प्रतिदिन उनका चैनल यूट्यूब पर ग्रो होता गया और उनकी फैन फॉलोइंग बढ़ती गई। आज मनोज देखें यूट्यूब चैनल पर चार मिलियन से अधिक सब्सक्राइबर हो चुकी हैं। ये आंकड़े दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रहे हैं। दोस्तों, इसके बाद हम मनोज दे का यूट्यूब करियर पर भी हम शॉर्ट में नजर डाल लेते हैं। मनोज दे ने अपने कैरियर की शुरुआत अपने पहले यूट्यूब चैनल टेक्निकल मनोज से की थी और ये चैनल किसी कारण से डिसेबल हो गया था। तब जाकर इसके बाद मनोज दे ने अपना दूसरा यूट्यूब चैनल सेकंड चांस की शुरुआत सितंबर 2017 से की, जिसे आगे चलकर इसका नाम बदल दिया और इस चैनल का नाम मनोज डे रख दिया। दस महीने बाद मनोज दे ने अपनी पहली पेमेंट चौदह हजार रुपये उनके बैंक खाते में आए थे और लगभग डेढ़ साल में मनोज दे चैनल पर पचास हजार सब्सक्राइबर हो गए थे। दो हज़ार बीस में मनोज दे के चैनल ने एक मिलियन सब्सक्राइबर पूरे कर लिए थे और आज मनोज डे चैनल पर चार मिलियन से भी अधिक सब्सक्राइबर हो चुके हैं। इनका सेकंड चैनल में एक मिलियन सब्सक्राइबर हैं और ये इंस्टाग्राम में भी काफी एक्टिव रहते हैं। इनका यहाँ पे भी एक मिलियन से कम फॉलोअर्स हैं। दोस्तों, अब हम बात करेंगे मनोज दे कार कलेक्शन की। तो मनोज जी ने अपनी पहली कार मारुति सुजुकी सेलेरियो ली थी और उसके बाद मनोज जी ने अपनी दूसरी कार टाटा हरियार खरीदी थी। मनोज दे के पास एक टीवीएस अपाची और साथ में रॉयल इनफील्ड की बुलेट भी है। अगर मनोज दे की कुल संपत्ति की बात करें तो आज मनोज दे यूट्यूब से हर महीने दस लाख कमा रहे हैं और अनुमान लगाया जा रहा है कि इनकी कुल संपत्ति चार से पांच करोड़ के बीच है। दोस्तों, अब मनोज दे के कंट्रोवर्सी की बात करें तो दोस्तों, वैसे तो मनोज दे विवाद के घेरों में हमेशा आते रहते हैं, लेकिन मनोज दे की सबसे फेमस कंट्रोवर्सी सौरभ जोशी के साथ हुई थी। मनोज दे एक बार सौरभ जोशी के ऊपर एक वीडियो बनाया था, जिसके बाद ये कंट्रोवर्सी उनके और सौरभ जोशी के बीच शुरू हुई थी। दोस्तों, अभी हाल ही में मनोज दे ने 15 मार्च 2023 को बंगाल में अपनी गर्लफ्रेंड jyoti shree mahto के साथ विवाह कर लिया और ये 2-3 सालों से रिलेशनशिप में थे। उनके साथ एक मंदिर में शादी कर ली है और jyoti shree mahto भी पेशे से यूट्यूबर हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो से आपको अच्छी जानकारी मिली होगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए और अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अन्य लोगों के साथ भी जरूर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।